तो बहुत बहुत स्वागत है जोरदार तरीके से मेरे जितने भी देश के अंदर इंडियन NAVY लवर्स हैं। और एग्जैक्टली टेन प्लस टू में एज ए ऑफिसर कैडर वो जानना चाहते हैं। जहां एक तरफ हम एनडीए के अपॉर्चुनिटी की बात करते हैं तो पहले एनडीए से हटके एक बेहतरीन अपॉर्चुनिटी साल में दो बार आपके पास होती है डायरेक्ट एसएसबी के तौर पे ten plus two navy BTech entry, जिसको लेके लगातार आपके प्रश्न चल रहे हैं कि सर आखिर इसका फॉर्म कब अपडेट होगा। लास्ट फॉर्म शेड्यूल की बात करें, जब लास्ट टाइम फॉर्म आया तो जून महीने में आ गया था, टेंथ जून को। थोड़ा डिले होने से बच्चों में कौतूहल है, but don't worry about it, इसी महीने के लास्ट तक आपको अपडेट्स मिल जाएगी कि ten plus two navy BTech का फॉर्म आप कब से कब तक फिल करेंगे। बट फॉर्म तो फिल होना ही है, आप जेईई मेन का एग्जाम भी दे चुके हैं और स्कोर आपके हाथ में है। अराउंड फाइव लाख रैंक तक की एलिजिबिलिटी NAVY के अंतर्गत होती है, जहां कैंडिडेट्स अप्लाई करते हैं फाइव लाख रैंक तक जेईई मेन में। हाँ, इसमें सेवेंटी परसेंट अनिवार्य हो जाता है आपका पीसीएम ग्रुप में। इस चीज़ का स्पेशली ध्यान दीजिएगा। पीसीएम मतलब एग्रीगेट, फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ को मिला करके तीनों में आपका सेवेंटी होना चाहिए। हाँ, इंग्लिश में फिफ्टी मार्क्स भी यहाँ पे जो है कंपलसरी कर दिए जाते हैं टेंथ एंड ट्वेल्थ में। ये आपको क्वालिफिकेशन के दृष्टिकोण से समझ के चलना। अब देख लीजिए इसके हिसाब से आपकी एलिजिबिलिटी तय होती है। तो ये तो तय है कि आप फॉर्म भी भरेंगे और ये भी तय है कि आप सितंबर और अक्टूबर मंथ में इसकी एसएसबी भी फेस करेंगे। बट एसएसबी तो फेस करेंगे, जेई भी दे के बैठे हैं सर। एग्जैक्टली इस दौरान अपनी प्रिपरेशन को ARMY TES और NAVY TES और एनडीए पहले तीनों ही चल रही हैं एग्जैक्टली। तो आज टेक्निकली हम NAVY TES की बात करने वाले हैं कि आखिर उसकी प्रिपरेशन में कैसे आप खुद को बेहतर करें और एसएसबी के हिसाब से खुद को कैसे बेहतर तैयार करें। और इसको फिर से बेहतर ढंग से समझने के लिए हमारे साथ जुड़ रहे हैं कैप्टन सर। सर बहुत बहुत स्वागत है sir.
Thank you sir, thank you very much.
Exactly sir, जब टेन प्लस टू NAVY BTech की बात होती है तो बच्चों में बड़ा एक्साइटमेंट रहता है। एग्जैक्टली इंडियन नेवल एकेडमी का जब नाम आता है तो I think it's it's really great feeling. मुझे एक बच्चे का जो है दास करके लड़का था अपना, And when he was the part of the interview, sir, he went for the ten plus two Navy BTech entry.
Ji.
And at that time he was doing, uh, जो है BTech from IIT Patna, sir.
Ji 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 sir.
नाम आपको याद आ रहा होगा सर।
जी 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 सर।
तो उस बच्चे से इंटरव्यूइंग ऑफिसर जब क्वेश्चन पूछते हैं कि why you willing to join the जो है Indian Navy as you are already part आप जो है आईआईटी पटना प्रेस्टिजियस ऑर्गेनाइजेशन का, तो इधर क्यों? Then he said कि sir, when somebody say कि like I'm doing IIT from Patna, I feel nothing sir. But when somebody say कि I'm going to be part of Indian Naval Academy sir, I got goosebump in my sir hand. तो that, that's really ये, ये, ये बच्चे की फीलिंग थी।
बिल्कुल सर, याद है।
तो मुझे लगता है कि इंडियन NAVY को लेके एक अलग तरह का पैशन है देश के अंदर, एक अलग तरह का जज्बा है और उस साथ साथ मिल रहा है
जायज़ बात है सर, सेटलमेंट भी तो साथ साथ मिल रहा है यहाँ। तो देखिए आईआईटी का पार्ट है तो आप पढ़ाई करके और फिर एक नए करियर की शुरुआत करेंगे, ढूंढने निकलेंगे करियर। वहाँ आपको करियर बना हुआ मिल रहा है, आप बीटेक करेंगे और उसके बाद आप कमीशन ऑफिसर बन गए सीधा। तो वो जो एकेडमी है उसका चार्म प्लस वो जो आपका पैशन है इंजीनियरिंग का वो, और फिर ग्रेड वन पोस्ट, सब कुछ एक साथ मिल रहा है उनको।
ग्रेड वन पर सब कुछ एक साथ मिल रहा है और ये अपने आप में बड़ी चीज़ है। और उसने भी यही कहा कि मैं तो सिक्योर करियर के लिए आ रहा हूँ सिर्फ <laughs> इंडियन नेवल एकेडमी में आ रहा हूँ।
क्वेश्चन ये है सर कि ज़्यादातर क्योंकि NAVY के लिए जाना ये सब बड़े ही इंटेलेक्चुअल बच्चे हैं सर, बिकॉज मेन मेन के अच्छे स्कोर हैं सर, ये 95 परसेंटाइल, 96 परसेंटाइल, 90 परसेंटाइल से तो एबव ही है टेक्निकली मैं देखता हूँ ज़्यादातर। और इस बार अपॉर्चुनिटी भी उनके पास है सर, एडवांस एग्जाम दे के भी बैठे हुए हैं बच्चे, तो अपॉर्चुनिटी उनके पास इंजीनियरिंग कॉलेजेस की भी है, तो कहीं ना कहीं डबल माइंड तो है सर ये। क्या कहीं ना कहीं SSB में इन चीज़ों का भी फर्क पड़ता है कि बच्चे खुद को कैसे प्रोजेक्ट करें अगर उनको इंडियन NAVY के लिए प्रोजेक्ट करना है सर? तो
जायज़ बात है सर, ये माइंडसेट तो चेक किया जाएगा कि whether this candidate is seriously looking for this organisation और he is having much more alternatives और वो डिलेमा में है अभी तक कि वहाँ जाएं कि यहाँ जाएं।
जी यहाँ जाएं,
आपने कुछ डिसीजंस लिए हैं, वो कितने क्लियर डिसीजंस लिए हैं and what for you made that decision. आपने अगर ये सोचा है कि इंजीनियरिंग कॉलेज को छोड़ करके, आईआईटीज़ को छोड़ करके, एनआईटीज़ को छोड़ करके आप इस एकेडमी का हिस्सा बन रहे हैं, तो कितनी सच्चाई है इसके अंदर। ऐसा तो नहीं है कि सिर्फ कोई कैंडिडेट सामने बैठा है इसलिए बता रहा है कि हाँ जी मैं यहाँ आना चाहता था।
बता रहा है
तो वहाँ पर एक चीज़ और आ जाएगी, सब्जेक्टिवली ये बहुत अच्छे होते हैं, लेकिन जब जो बच्चा, इनमें से वो बच्चे बहुत कम होंगे जो वाकई NAVY का पार्ट बनना चाहते हैं, इंडियन NAVY का, अगर वो सीरियसली अंदर दिल से सोचे होंगे तो वो फिर NAVY की थोड़ी बहुत जानकारी भी रखेंगे और पीछे के प्रयास भी दिखेंगे। If you want to be part of Indian Armed Forces, it is not only about setting an ambition in life, it is more important कि उस मकसद को पाने के लिए आपने प्रयास क्या किया है ना।
प्रयास क्या किया, राइट सर,
अगर किसी बच्चे ने एनडीए का पेपर नहीं दिया और वो डायरेक्ट एंट्री में आकर के लाख आपसे कहे कि मेरा जाने का पैशन है फौज के अंदर, तो फिर वो तो क्वेश्चन मार्क लग गया उसके ऊपर।
पैशन है, हम्म, क्वेश्चन आते हैं, हाँ राइट सर,
भाई पास हुए या नहीं हुए एनडीए के पेपर में, ये एक अलग विषय है, क्योंकि आप यूपीएससी का एग्जाम दे रहे थे तो आप नहीं भी पास हुए मगर अपीयर तो हुए।
राइट,
अब कोई कैंडिडेट कहता है सर हमें पता ही नहीं था एनडीए के बारे में, तो ये तो बात समझ में नहीं आई कि एनडीए के बारे में नहीं पता है, आप बचपन से ऑफिसर बनना चाहते हैं, NAVY बीटेक के बारे में पता चल गया, ARMY TES के बारे में पता चल गया, तो उसके बारे में क्यों नहीं पता चला आपको?
बारे में नहीं पता चल गया, क्यों नहीं पता। अच्छा, बच्चों का सर एक प्रश्न भी साथ में आ रहा था कि सर लाइक फॉर्म तो हमें फिल करना है सर, सितंबर अक्टूबर SSB भी है, एग्जैक्टली तीन महीने का समय है।
जी
इन तीन महीने में सर ये क्या खुद पे करें, कैसे ये बेहतर बनाए कि हाँ SSB के हिसाब से भी इनकी पर्सनैलिटी डेवलप हो सर, क्योंकि अभी बैकग्राउंड में ऐसा कुछ रहा नहीं इनका एक्सपीरियंस, अभी क्या करें सर?
जय सर, डायरेक्ट एंट्रीज में एक चीज़ आपने भी ऑब्जर्व की होगी, ये बच्चे पढ़ने में बहुत अच्छे होते हैं, लेकिन इसका जो ड्रॉबैक होता है ये ओवर बुकिश हो चुके होते हैं।
हम्म, राइट,
बाहर की जो ज़िंदगी है ये कम जीते हैं, भाषा पर ये कम काम करते हैं, क्योंकि इनका जितना काम था मैथ्स, फिजिक्स, केमिस्ट्री, कैलकुलेशन से ज़्यादा काम रह गया इनका।
उतना है,
अगर भाषा में भी पढ़ने वाला बच्चा अगर लिटरेचर पढ़ेगा तो उसकी भाषा ठीक रहेगी, मगर ये लिटरेचर पढ़ते नहीं है, ये तो फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स के साथ चले हैं, कैलकुलेशन पर ज़्यादा ध्यान दिया तो अब इनकी इंग्लिश के साथ एक समस्या खड़ी होती है आकर के।
राइट,
इंग्लिश अगर अच्छी है तो वो कॉन्फिडेंस नहीं नजर आता है, फिर मतलब जो रिप्रेजेंटेशन है उसका हाव भाव थोड़े से डरे सहमे से दिखाई देते हैं, वहाँ इनको मेहनत करने की ज़रूरत पड़ेगी।
राइट
क्योंकि ये इतने सब्जेक्टिव हो गए हैं कि जनरल अवेयरनेस से इनका वास्ता ख़त्म हो गया है, तो वहाँ थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ेगी।
जी।
ग्रुप बिहेवियर को ठीक रखना पड़ेगा। जो गेम्स एंड स्पोर्ट्स से इन्होंने दूरी बना ली है, क्योंकि जायज़ बात है जो बच्चा सर आईआईटी जेई की तैयारी करना शुरू करता है वो दसवीं के बाद लगभग लगभग किताबों में गुम हो चुका होता है और बाहर के games and sports activities, extra curricular activities में बहुत कम दिखाई देगा,
और इतना परसेंटाइल सर बिना उस फोकस के हो भी नहीं पाएगा।
हो भी नहीं पाएगा।
हाँ टेक्निकली जी हम्म।
गलती इनकी भी नहीं है, बस इन्होंने क्या किया कि उसी जो चीज़ को स्ट्रेस बना लिया अपने जीवन में, उतने में ही सिमट गए। अगर उसके बाहर थोड़ा बहुत अभी तक नहीं थे तो अब खुल जाइए, कम से कम अभी आपके पास तीन महीना समय है और तीन महीना बदलने के लिए बिल्कुल पर्याप्त समय है।
जी। और हमारा 90 डेज़ का प्लान भी यही कहता है कि this 90 days journey is all about कि हम आपको बेहतर बनाना चाहते हैं। बार बार हम आपके असेसमेंट, फीडबैक और डेवलपमेंट पे काम करना चाहते हैं, वन स्लॉट नहीं। कुछ बच्चों को बड़ी कंफ्यूजन भी आती है कि सर 14 डेज़ का ही ट्रेनिंग पीरियड है, जैसे मैं एक कमेंट सेक्शन में आपको भेजा भी होऊंगा, एक बच्चे ने कमेंट किया था, तो उस बच्चे को भी यहाँ से मैसेज देना चाहूँगा, बेटा देखो एनालिसिस तो प्रोसेस है, साइकोलॉजी का टेस्ट एक बार होगा, उसका फीडबैक मिलेगा, फिर पुनः साइकोलॉजी का टेस्ट होगा।
जी जी, आपने भेजा था। हाँ हाँ।
तो प्लान तो 90 डेज़ का ही है, बट रिपीट क्यों बार बार? क्योंकि जितनी बार आप मॉक देंगे, जितनी बार आप साइकोलॉजी के रियल टेस्ट में उस डोजियर को भरेंगे, उसको लिखेंगे और उसका जो असेसमेंट होगा, फिर उस पर जो फीडबैक मिलेगा, फिर उसके डेवलपमेंट पे जो हम काम करेंगे, फिर से आप वो प्रक्रिया दोहराएंगे, तो आप बार बार इसको रिपीट करते हैं। पढ़ाई का मतलब कोई 90 डेज सब्जेक्ट नहीं कि मैथ पढ़ा दिया, फिजिक्स पढ़ा दिया, ये पूरी तरह से टेस्टिंग और फीडबैक और डेवलपमेंट का।
हम्म, जय <laughs> जब मैं भी ये कमेंट पढ़ रहा था तो मेरे दिमाग में भी यही चल रहा था कि इस बच्चे में आखिर क्या ये सोच रहा।
जी
अब इनके पास दो समस्याएं हैं सर।
जी।
अगर आप इनको 90 डेज प्रोग्राम के पर्सनालिटी डेवलपमेंट में ले जाएंगे तो 45 दिन इनकी पर्सनालिटी को डेवलप करने में लग जाएगा, भाषा को सुधारने में ही 90 दिन लग जाएगा।
जी। नब्बे लग जाएगा,
अब ये फिर ये एक दूसरा सवाल उठाएंगे कि हमें एसएसबी का कुछ नहीं बताया, और एसएसबी का अगर बता रहे हैं तो कहते हैं कि ये बाकी आपको दो, ये जो कोर्स है ये दोनों का मिश्रण है कि साथ-साथ आपकी पर्सनालिटी भी चले और साथ-साथ आपके विचार प्लस आपके जो वर्किंग एटीट्यूड है उसमें बदलाव दिखाई दे।
कुछ नहीं पता है हमें पर्सनालिटी का नहीं हुआ, दोनों बैलेंस।
आपके काम में जब आप दिखाई नहीं दे रहे हो तो सिलेक्शन आपका कहाँ से मिल जाएगा?
एग्जैक्टली
आप चौदह दिन में रट सकते हो चीज़ों को कि भाई इस इंस्टीट्यूट से पढ़ लिए, वहाँ का जो कॉन्सेप्ट था वही जा करके लगा दिया, वो देखने वाले को भी समझ में आ रहा है कि ये इस बच्चे का काम नहीं है।
राइट,
अगर आपके काम में आप नहीं दिखाई दोगे तो आपका रिकमेंड होना बहुत मुश्किल है फिर, चाहे जितना अच्छा काम करें।
मुश्किल हो जाएगा। तो ऑनेस्ट ऑनेस्ट फीडबैक ये है बच्चा कि आपकी हम कम्युनिकेशन की भी क्लास चला रहे हैं, जनरल अवेयरनेस की भी चला रहे हैं और एसएसबी की भी चला रहे हैं, और लगातार इसमें हमको थोड़ा समय चाहिए। और आप भी महसूस करेंगे कि जब आप वन राउंड के बाद सेकंड राउंड में आएंगे तो आपका आत्मविश्वास बढ़ेगा, थर्ड राउंड में और फोर्थ राउंड में और फिफ्थ में और सिक्स में, तो आप बिल्कुल तैयार होंगे हिट करने के लिए और श्योर शॉट रिकमेंडेशन के लिए।
सर देखिए, ये जो 90 डेज बैच है, अभी आप क्लास में से किसी भी बच्चे से रैंडमली जाकर के पूछ लीजिए कि पढ़ाई या एसएसबी के अलावा आउटडोर या एक्स्ट्रा एक्टिविटीज कितनी होती हैं।
जी। राइट।
इवन यहाँ तक है कि राइम्स तक पे बात होती है। ये लगता है कि चलो राइम्स पे नहीं है, ये इसमें डर रहा है बच्चा, जो बच्चे बहुत लगता है कि लैंग्वेज में अभी दिक्कत आ रही है, उनकी बेसिक्स और कहीं से शुरू होती है कि चलो कविता पाठ से ही शुरू किया जाए।
एग्जैक्टली समथिंग आप ओपन अप तो।
जो कविता आप पढ़ के आए हो हिंदी में बताओ, कम से कम आप सामने खड़े हो गए, आपका डर निकलेगा। एक बार आपका डर निकल गया, आज हिंदी में बोलोगे, कल आप मिक्स करके बोलोगे, परसों आप इंग्लिश में भी बोल लोगे।
राइट,
तो वो चीज़ें जो है आपकी हमेशा काम आएंगी आपके। आप ये इनके अंदर दिक्कत क्या है सर, ये सामने खड़े होने से डरते हैं, बड़ी मेजॉरिटी वो है, भाषा की दिक्कत नहीं है, हेजिटेंट हैं ये
बादशाह की दिक्कत नहीं है, हेजिटेंट है, और वो बार बार प्रैक्टिस करके माहौल दे के ही किया जा सकता है सर,
बिल्कुल। जब तक बोलना है तो बोलने का जो तरीका है वो सिर्फ बोल करके ही होगा, बाकी आप अगर सोचे कि नहीं बेंच पे बैठे बैठे काम कर लेंगे तो वो बोल नहीं पाओगे कभी भी।
तो वो बोल नहीं पाएंगे। और एग्जैक्टली हमारी कोशिश वही है। सेकंड सर प्रश्न ये था कि जैसे ये इंटरव्यू का पार्ट है, इंटरव्यू का हिस्सा, तो बच्चा पूछ रहा था कि सर कभी कभी स्ट्रेट अवे क्वेश्चन आते हैं कि gentleman this time I am not going to recommend you, what you will do, you will prepare again for the TS entries, you will join the any engineering college and all exactly.
hmm
तो what what I need to answer in this situation sir. Second कि सर अगर मेरे को बोल दिया कि बॉम्बे आईटी मिल गई या आपको दिल्ली आईटी मिल गई, कानपुर आईटी मिल गई, and you are getting the CS branch to there, तो क्या प्रायोरिटीज़ होगी, वो ज्वाइन करना प्रायोरिटीज़ होगी या फिर तुम टीएस एंट्री के थ्रू यहाँ आके हिस्सा बनना चाहोगे? और यहाँ पे वो ब्रांच तुम्हें नहीं मिले, यहाँ पे जो ब्रांच मिले वो मैकेनिकल की हो सकती है, इलेक्ट्रिकल की हो सकती है, इलेक्ट्रॉनिक्स की, तो what what you will choose? अगर आपका कंप्यूटर साइंस फोकस है, आप क्या करेंगे उस चीज़ के लिए?
सर देखिए, ये सोचते हैं कि कोई सही जवाब दे करके ये निकल जाएंगे। There is nothing like right और wrong, I always say. How do you convince the other person? दो तरीके के लोग हैं, एक बारहवीं क्लास का बच्चा है, वो कहता है कि सर उसके बाद तो मैं पढ़ाई करने लग जाऊंगा, ठीक है। अब उसके बातचीत से, उसके हाव भाव से समझ में आया आपको कि यार ये बहुत सीरियस नहीं है आर्म फोर्सेस को लेकर के।
सीरियस नहीं है, राइट,
एक दूसरा बच्चा आया, उसने कुछ ज़्यादा ही जोश में कहा कि नहीं सर सिर्फ फौज ही फौज है, बाकी जीवन में कुछ नहीं। तो आप कहोगे कि इस बच्चे के अपने विकल्प ही बंद हो चुके हैं <laughs> तो ये फौज के लिए विकल्प कैसे खोलेगा आकर के, है ना।
कुछ नहीं बचा, राइट,
तो अल्टरनेटिव्स होने चाहिए, लेकिन आपके जो एक होता है शॉर्ट टर्म ऑब्जेक्टिव, एक होता है लॉन्ग टर्म ऑब्जेक्टिव।
लॉन्ग टर्म ऑब्जेक्टिव,
तो शॉर्ट टर्म ऑब्जेक्टिव्स आपके सामने क्या क्या दिख रहे हैं। अभी आप ट्वेल्थ क्लास करके निकले हैं, आप ये देखिए कि अगर आप आज रिकमेंड नहीं हो रहे हैं, ठीक है, पीछे बैकअप में क्या है, आईआईटी मिल रहा है मेरे को, जायज़ बात है, नेचुरल तरीका यही कहता है कि सर आप आईआईटी ज्वाइन करेगा वो बच्चा जा करके, लेकिन उसके पीछे फिर अपनी एज देखेगा कि अभी मेरे पास दो चांस और पड़े हैं, तो मैं आईआईटी में पढ़ रहा हूँगा लेकिन उसके बाद भी फॉर्म भरूंगा, और फिर वहां से आकर के जब मैं बाउंस बैक करूंगा और दोबारा आकर के कहूंगा कि sir I am part of IIT Mumbai, Still I am looking for this career.
क्या बात।
वो कहेगा कि यार वाकई इस बच्चे में जुनून है एक, है ना?
जुनून है इस चीज़ को लेकर। राइट सर
तो ये तरीका जो है ये पहले अपने जीवन में उतारना पड़ेगा। ये क्या सोचते हैं कि कोई आकर के इनको जवाब बता दे और अपने जीवन में वो चीजें नहीं देखेंगे तो फिर कैसे काम चलेगा? आप
तो चलिए बिल्कुल कॉन्शियस अप्रोच है। आपको उस समय जो सही जवाब लगता है और एग्जैक्टली आप क्या सोचते हैं उस प्रैक्टिकल सिचुएशन में और ये आपके दिल की आवाज़ है मुझे नहीं लगता कि इसका जवाब कोई और दे सकता है।
कोई नहीं दे सकता।
हाँ?
सर मैं आपको बताऊं एक बहुत छोटा सा एग्जाम्पल, कैप्टन मनोज पांडे बहुत बड़ा नाम है, उनसे जब इंटरव्यू में पूछा गया था कि मनोज पांडे आप ऑफिसर क्यों बनना चाहते हैं, उस इनोसेंट बच्चे ने जवाब दिया था कि सर परमवीर चक्र जीतना है, परमवीर चक्र जीतना है इसलिए फौज में आना है।
जी। हम्म। मुझे यही आता है सर।
उन्होंने कहा क्या जानते हैं आप परमवीर चक्र के बारे में?
बिल्कुल बिल्कुल।
वो इनोसेंट बच्चा कहता है कि आ, मैंने ज़्यादा तो नहीं पता है मुझे, मगर हाँ ये मालूम है कि ये हाईएस्ट गैलेंट्री अवार्ड है इंडिया का और ज़्यादातर लोगों ने इसे मरणोपरांत जीता है, मैं इसे जीते जी जीतना चाहता हूँ।
जीतना चाहता हूँ।
सर कितना इनोसेंट सा और शुद्ध सा जवाब है, लेकिन अब इस जवाब से वो रिकमेंड हो गए और जितने ये सही और गलत वाले चक्कर में पड़ते हैं ना, ये सभी जाकर के बोलेंगे मैं परमवीर चक्र जीतने आया हूं, तो सारे रिकमेंड थोड़ी ना हो जाएंगे।
वो बना बनावटीपन होगा।
ये बनावटीपन होगा।
तो बी नेचुरल मतलब आपको अपना दिल से की आवाज़ और रियल आंसर्स इस पे देने हैं एग्जैक्टली। तो जितने भी NAVY बीटेक कैंडिडेट्स हैं, मैं चाहूँगा कि बिल्कुल ये समय है अपनी कम्युनिकेशन पे, जनरल अवेयरनेस पे और बेहतर SSB गाइडेंस पे काम करने का, और एग्जैक्टली MKC आपको देगा वो मौका। और समय है, ये फ़ायदेमंद है, इसमें नुकसान नहीं है आपके, इसमें आपके फ़ायदे हैं एग्जैक्टली। तो मुझे लगता है इस समय का सही सदुपयोग होना चाहिए। MKC के 90 डेज प्लान का हिस्सा बनिए। हम प्रॉमिस करते हैं एक बेहतर गाइडेंस, बेहतर डेवलपमेंट और वाकई में आप में श्योर शॉट रिकमेंडेशन की उस पोटेंशियल को हम एनहांस करेंगे जो आपको रिकमेंड होने की एक बड़ी वजह देगा। तो बिना देरी किए MKC के साथ जुड़ सकते हैं बेस्ट SSB गाइडेंस के लिए, specially ten plus two NAVY BTech candidates. बाकी फॉर्म की चिंता ना करें, जल्दी अपडेट हो जाएगा। Thank you so much sir. Last line इन सब के लिए कुछ कहना हो सर, NAVY वालों के लिए स्पेशली?
बस सर बिल्कुल सही बात आपने कही कि नब्बे दिन का प्रोग्राम है, जो SSB के बारे में सिखाना है वो तो सिखाएंगे सिखाएंगे, लेकिन उसके साथ साथ जो काम करते समय बनावटीपन रह जाता है उसको साफ कर दिया जाता है।
जी, साफ कर देना, रियल एंड ओरिजिनल बिल्कुल।
तो बिल्कुल आपके काम में आप जरूर दिखाई देंगे, इस बात के लिए अश्योर्ड रहिए।
चलिए, thank you sir, thank you so much and wish you all good luck बच्चा। और बाकी जो कमेंट सेक्शन में ओपिनियंस हो जरूर दे दिया करें। जय हिंद, जय भारत।